असलाम अलेकूम हाई एवरीवन यूटुब मैं चैनल फैंस कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूं सभी अच्छे हूंगे मैं भी अच्छी हूं फैंस फिर से एक न्यू डिजेन पिलो कभर लेकर आई हूं जो आप सभी को बहुत पसंद आएगा फैंस पहले मैं आधी डिजेन दिखा चुकी हूं बना करके और फ्लावर आज बना के दिखाऊंगी कैसे बनानी है फ्लावर आप सभी को फैंस तो मैं बना के दिखाऊंगी अच्छी तरह से देखिएगा फैंस तो इसकाई ब्लू कलर इसमें लगानी है फ्लावर बनाने के लिए फैंस तो पहले पूरे मखड़ी को ईषगी ब्लू कलर से भर देनी है और उसके बार उपर कहीं से में फैंस हलका वाइट कलर लगानी है और उसको अच्छी तरह से मिक्स करनी है और अच्छी तरह से इसको फिल करना है ताकि हमारा कलर जो है इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और ब्रस को अच्छी तरह से घुमाना है फ्लैट ब्रस से ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और हमारा कलर जो है लगे नहीं कि अलग से उसमें कलर लगा हुआ है और नीचे के हिसे में फैंस पंखुरी के कर देनी है कलर को फैला देनी है ताकि अच्छी तरह से हमारा कलर जो है फील हो जाए और बिल्कुल अच्छी तरह से इसको फील करना है फैंस तरकस ब्लू कलर और हलके हाथों से ब्रॉस को भूमानी है चारू तरफ और इसमें फील होने के बाद फैंस उपर कहीं से में हलके ब दूसरी पंखुडी भी फैंस बिल्कुल पहली पंखुडी जैसी ही बनेगी और उसको भी पूरे अंदर के हिसे को फैंस भर देना है पहले किनारे के हिसे को आउट लाइनिंग करना है और उसके बाद बीच के हिसे को फील करनी है ताकि हमारा कलर जो है बाहर नहीं निकल और हमारा कलर अच्छी तरह से fans feel हो चुका है और किनारे के हिस्से में थोड़ा सा गोल सेप देना है ताकि हमारा कलर जो हलका सा निकला हो वह बिल्कुल बरावर बन जाये fans पंखुडी का और फूरा हमारा पंखुडी तयार हो गया fence दूसरी पंखुडी और उपर के ही से में fence white color mix करनी है और विल्कुल अच्छी तरह से इसको feel करनी है brush से ताकि हमारा color अच्छी तरह से feel हो जाए और pen brush से fence इसको लगानी है कि नारे पर color ताकि हमारा ब्रस में कलर ज्यादा नहीं आए और अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए फैंस बीगनर के लिए ये डिजाइन बहुत ही असान है और लोग देख करके आसानी से बना सकती है इसमें कलर कैसे मिक्स करनी है और देख करके बना सकती है और बहुत ही असान है ये ड और फ्लावर भी भी बनाकर बता रही हूं अच्छी तरह से फैंस हमारी विडियो देखे फैंस बीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंस में ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिए और फ्लीज कॉमेंट कीजिए फ्रेंस कि हमारे फ्लावर कैसा लगा आप सबी को फ्रेंस हमारे दूसरी पंखुडी भी बन गई है बरस से हलका उसको फील करना था फील भी हो चुका है और हमारे नीचे कहीं से fans जो है उसमें भी अच्छी तरह से sky blue color लगानी है पहले हमें outlining बनानी है किनारे के हिसे को और उसके बाद beach के हिसे में color भरनी है और बिल्कुल अच्छी तरह से इसको feel करनी है fans ताकि हमारा color बाहर नहीं निकल पाए और अच्छी तरह से फील हो जाए हमारी पंखुडी जो है नीचे कहीं से का फैंस अच्छी तरह से बन चुका है और अंदर कलर फील करनी है फ्लैट ब्रस से और वो भी अच्छी तरह से फील हो चुका है और हलके हाथों से ब्रस को एक बार और घुमाना है ताकि बीच के हिसे में हमारा कपड़ा खाली नहीं बचे और अच्छी तरह से फील हो जाए फैंस और नीचे के हिसे में इसकाई ब्लू तरकस ब्लू कलर लगानी है और अच्छी तरह से उसको ब्रस से फील करनी है ताकि हमारा कलर जो है मिक्स हो जाए और इसको नीचे कहीं से मैं फैंस लगानी है क्योंकि उपर कहीं से मैं हमें बाइट कलर मिक्स करनी है तो नीचे कहीं से मैं तरकस ब्लू लगा क करके और धीरे धीरे ब्रस को भूमानी है ताकि हमारा यहीं से में फैंस वाइट कर लगा करके मिक्स करनी है तो मैं पहले कॉर्णर पर लगाऊंगी फैंस कलर वाइट ताकि हमारा कलर जो है मिक्स करने में पूरी ऐसानी हो तो फैंस मैं पहले कॉर्णर पर लगा चुकी हूं और अभी कलर को मिक्स कर रही हूं ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो जाए मारा color और पूरे अची तरह से इसको feel करना है fans ताकि लगे नहीं कि color इसमें mix किया गया है बिलकुल real जैसे इसका सेप आना चाहिए फ्लावर का तो बिलकुल अची तरह से feel करनी है और brush को अची तरह से घुमानी है नीचे के हिसे में बीच वाले ताकि हमारा Color जो है मिक्स हो जाए और किनारे के हिसे में हलके हाटों से भरस को घूमानी है ताकि वहाँ जो Color लगा हुआ हो जो अच्छी तरह से फिल हो जाए Fends हमारी चौत ही पंखुडी है उसमें भी यही Color लगानी है Ski merit करनी है और पूरे अच्छी तरह से इसको फील करनी है फैंस और कॉर्नर के ऊपर नुकीला डिजाइन बना हुआ है तो कॉर्नर पर नुकीला इंग बनाना होगा और इसको अच्छी तरह से फील कर देनी है फैंस हमारा कलर जो है वह भर चुका है और अच्छी तरह से इसको बीच के हिस्से में फील कर देनी है ब्रस से और हमारा कलर फैंस फील हो चुका है अच्छी तरह से और नीचे के हिस्से में फैंस तरकस ब्लू लगानी है और अच्छी तरह से इसको फील कर देना है मिक्स करना कलर को और अच्छी तरह से ब्रस को घुमाना है ताकि हमारा कलर फैंस अच्छी तरह से फील हो जाए और मिक्स हो जाए कलर पता नहीं चले कि अलग से इसमें लगा हुआ है अच्छी तरह से को मिक्स करदेना है फैंस हमारा कलर फैंस अच्छे तर निक्स हो चुका है और ब्रस को हलके हातोंसे भूमाना है ताकि हमारा कलर अच्छी तरह से उस पे कपड़ पर मेल्ट हो जाए और उपर के हिसे में टाल लगा निए है तो कॉर्नर पर पहले लाइनिंग बनाना होगा और उसके बाद कलर को mix करनी है बारी क्रेश से दे करके ताकि हमारा कलर जो हो बाहर के तरफ नहीं निकले और अंदर के हिसे में अची तरह से mix तो फैंस हमारा कलर जो है अच्छी तरह से मिक्स हो रहा है और बरस को हलके हातों से घुमानी है ताकि हमारा कलर ज्यादा नहीं हो और अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो फैंस हमारा कलर जो है अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है और बरस को हलके हातों से घुमानी है ताकि जह ज्यादा कलर हो फैंस वह भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए वहाँ और लगे नहीं कि अलग से कलर इसमें अड्रेस्ट गया गया है तो अच्छी तरह से फील हो चुका है फैंस बस हलके हाथों से ब्रस को घूमा देनी है थोड़ी सी हमारा जो चौथी पंखुडी है फैंस व में अच्छी तरह से स्काई ब्लू कलर को भर देनी है और अच्छी तरह से इसको फील करना है पहले तो कॉर्णर के लाइनिंग बना है ताकि हमारा कलर जो है ज्यादा बाहर नहीं निकले और उसके बाद बीच कहीं से जो होता है न और नीचे का उसको अच्छी तरह से फील को साके हिस्के हिसे को ताकि हमारा जो क Legends कall retained दिखे नहीं और कपड़ा पहुझा तरह से मेल्ट हो जये हमारा कलर पेंस अच्छी तरह से feel हो चुका है और corner पहल के अथों से ब्रस को घुमाना है गोल सेप देनी है ताकि हमारी पंखुड़ी अच्छी लगे और अच्छी तरह से feel हो चुका है fance हमारा color भी चारों तरफ फैल चुका है और corner जो है उपर का ओ भी बन चुका है और फैंस अभी उसमें कलर लगानी है नीचे कहीं से में वाइट कलर और अच्छी तरह से इसको लाइनिंग बना करके आउट लाइनिंग और उसमें रेसे बनानी है बारीक और अच्छी तरह से फैंस इसको मिक्स कर देनी है बारीक रेसे बना करके ताकि हमारा कलर अच्छी तरह से इसमें मेल्ट हो जाए और अच्छी तरह से फील हो जाए कलर बिल्कुल बारी इसमें रेसे दे करके हलका कलर लेनी है फैंस इसमें ज्यादा कलर नहीं लेना है कलर मिक्स करने में नहीं तो हमारा जो फ्लावर है वह अच्छा नहीं बनेगा ज्यादा कलर लगने के वज़े से तो कभी भी फैंस कलर चेंज करना है कि अफ्लावर कट उसमें हल्का कलर ही ले हमारा जो है color मिक्स हो चुका है फैंस अब ओपर के हिस्से में तरकस अब गानी है और इसको अच्छी तरह से mix कर देनी है इत पूरा अच्छी तरह से फिल करना है lawute blue कलर Я Solu parallel को arkadaşlar से इसको फिल कॉर्नर को अच्छा से गोल सेप देना है और उसके बाद फील करना है फैंस कलर को ताकि हमारा कलर जो है अच्छी तरह से फील हो जाए और हलके हाथों से ब्रस को घुमानी है उपर से नीचे कहीं से में और इसमें ज्यादा कलर फैंस नहीं लेना है नहीं तो हमारा कलर जो है ज़्यादा लग जायेगा और हमारा कलर नहीं बन भाएगा फैंस तो इसलिए अच्छी तरह से हलका color ले करके और इसको अच्छी तरह से फील करनी है यह देखी यह फैंस हमारा color बिलकुल अच्छी तरह से feel हो रहा है आप देख सकते हैं color को कैसे feel करनी है उपर कहीं से में पहले लेना है उसके बाद नीचे हलके हलके हादों से ब्रस को घुमानी है ताकि हमारा जो कलर है वो अच्छी तरह से फिल हो जाए बिलकुल रियल लुक दे रहा है फैंस अमारा फ्लावर और हमारी जो है पांचवी पंखुडी बिल्कुल तैयार हो चुकी है फैंस और हमारी जो च्छाठी पंखुडी है उसको भी बिल्कुल पंखुडी के जैसे ही बनानी है जैसे पहले वाली सब बनी हुई है इसको भी अच्छी तरह से कलर भरना है नीचे के हिसे में और अच्छी तरह से इसे फील करनी है हमारा कलर अच्छी तरह से फील हो रहा है फैंस और किनारे के हिसे में भी इसे अच्छी तरह से कलर को लगानी है और उपर कहीं से में फैंस गोल सेप देनी है और अच्छी तरह से इसको गोल सेप देनी है ताकि हमारी जो पंखुडी है वो अच्छी लगे और अच्छा बने हमारा जो गोल सेफ है फैंस वो बिल्कुल बन चुका है उसमें सिर्फ कलर भरनी है और अच्छी तरह से कलर भरनी है ताकि हमारा कलर जो है बाहर नहीं निकल पाए और पंखुरी जैसे बनी हुई है बिल्कुल वैसे ही बने और अच्छी तरह से बने फैंस हमारा जो कॉर्नर है और बिल्कुल अच्छा बना हुआ है और पंखुरी भी अच्छी बनी हुई है और पूरे अच्छी तरह से फैं तरकस ब्लू लगानी है और इसको अच्छी तरह से फील कर देनी है पहले तो आउट लाइनिंग बनेगी फैंस नीचे के हिसे की तरकस ब्लू कलर से और उसके बाद कलर को मिक्स करनी है तो अच्छी तरह से फैंस हमारा आउट लाइनिंग बन चुकी है और कलर फील करना है तो को हलके हाथों से color eux को फिल करना है था कि हमाकुत ही तरकस बूलू कालर है ठीक in the waal clumsy में और लगे नहीं कि इस में color अलग से लगा हुआ है तो इसलिए फैनस बिलकुल कल का इसमें color को mixing करनी है इन वी कि बिल्कुल रियल लुके नजर pist आए इसलि अच्छी तरए से इसको फील करना है इसमें ज्यादा कलर नहीं लेना है कलर मिक्स करने के लिए एक बर ब्रस में लेने से हमारा कलर बन जाता है तो अच्छी तरह से इसको फील करनी है और हमारा कलर जो है फैंस अच्छी तरह से फील हो चुका है और अच्छी तरह से इसको मिक्स भी करना है त ताकि हमारा जो नीचे के पंखुडी है वो बिल्कुल सही बन पाए और अच्छा सा लुक दे फैंस तो हमारा जो नीचे कहीं से बन चुका है और उपर कॉर्नर फे फैंस वाइट कलर लगानी है बिल्कुल कॉर्नर फे वाइट कलर और उसके बाद इसमें बारीक रेसे बनानी हैं और बारी क्रेस से बना करके को कलर कोalal को मिक्स करनी है इसको इसको अची तरह से फिल कर देनी है अची तरह से फिल करना है अ । बिल्कुल पन पड़स हो इसलिए की कॉर्णर पे लॉट बरस नहीं लग पाएगा इसलिए फैन्स पेन्स अची तरह से इसको feel कर देनी ह है और भलास को अची तरह से घुमाना है ताकि हमारा color को अची तरह से feel हो जाए और पेन बर से fan्स बिलकुल अची तरह से इसको घुमानी है आची तरह से feel हो रहा है फैंस हमारा पंखुडी और उपर से नीचे के तरह फैंस कलर को लाना है बरस से और नीचे कहीं से में बिल्कुल हलका कलर ले करके इसको मिक्स कर देना है ताकि हमारी पंखुडी फैंस बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार हो सके और अच्छा से बन पाए हमारा कलर मिक्स हो यह चेटी पनखूडी है ऑपने वी बिल्कूल अच्छी तरह से फील करना है विल्कुल पहले पनखूडी के जैसे ही उद्रम कलर भारना है गुशन कलर के हैं लगाने और अच्छी तरह से क्षील करना यह और यह भी हेमारी पन्खुरी फैंस अच्छी तरह से फील हो चुका है और इसमें नीचे की हिसे में उपर की हिसे में तरकस ब्लू कलर लगानी है उ अच्छी तरह से इसको फील कर देना है ताकि हमारा कलर जो है अच्छा मिक्स हो और अच्छा बने तो फैंस बारीक रेसे इसमें बनानी है हलके कलर तरकस ब्लू ले करके और उसके बाद कलर को मिक्स करनी है और हमारा कलर फैंस अच्छी तरह से मिक्स हो रहा है और इसको अच्छी तरह से मैल्ट कर देना है फैंस ताकि हमारा कलर जयादा नहीं दिखे और बहुत ही अच्छा लूग बने फ़लावर का तो फैंस हमारा तर्कस ब्लू कलर मिक्स हो चुका है और नीचे कहीसे हमें हमें वाइट कलर लगानी है और अच्छी तरह से इसको feel कर देना है हमारा जो color है अच्छी तरह से fans feel हो रहा है और ब्रस को हलके हाथों से घुमानी है और अच्छी तरह से इसको feel करना है और अच्छी तरह से इसको feel करना है जो corner है नीचे का fans पहले बने का fans वीडियो पसंद आये तो लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थैंक्स फर वाचिंग मैं वीडियो